Hi and welcome to Healthyho. As winter has arrived तो आजकल कॉमन प्रॉब्लम आ रही है काफ पेन की। ये काफ पेन होता क्यों है? काफ पेन इसलिए होता है क्योंकि ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग हो रही है, हाई हील्स हो आप पहन रहे हैं या शूज़ फुटवेयर जो है वो इम्प्रॉपर है, एक तो ये मेजर रीज़न है। दूसरा, अगर आपको बैक पेन रहता है या शियाटिका पेन रहता है बैक पेन की वजह से, तब भी आपके काफ में पेन आना एक बड़ी कॉमन चीज़ है। दूसरा, कैल्शियम और मैग्नीशियम डेफिसिट, ये भी कॉज करता है calf pain. Next reason is dehydration, जो सबसे बड़ा कॉमन रीज़न है, ठंड में पानी ना पीना या बहुत कम पीना, उसकी वजह से भी डिहाइड्रेशन होती है, जिसकी वजह से काफ पेन बढ़ता है। तो अब इसके लिए करा क्या जाए? रेमेडी यही है कि इन सारी चीज़ों को आप रिवर्स कर दीजिए, पानी का इंटेक बढ़ा दीजिए, चार से पाँच ग्लास पानी सर्दियों में भी पीना वेरी इंपॉर्टेंट। कैल्शियम और मैग्नीशियम का इंटेक, चाहे तो आप सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं, नहीं तो डाइट में इंटेक जो है वो बढ़ा दीजिए। तीसरा, पैरों को थोड़ा सा ऊंचा रख के बैठिए जब भी बैठ रहे हैं। यूजुअली ऑफिस में अगर आपने देखा हो डेस्क के नीचे आपको फुट रेस्ट मिलता है जिसके ऊपर आप पैर टिका सकते हैं, नहीं है तो आजकल प्लास्टिक के छोटे स्टूल्स आ रहे हैं, उसको आप डेस्क के नीचे रख के पैर उसके ऊपर टिका सकते हैं। तीसरा, एक छोटी सी एंकल फुट एक्सरसाइजेज है जो मैं पेशेंट्स को बताती हूँ। आप लेटे टाइम पे अपने पैर के जो पंजे होते हैं उसको बेसिकली फेस की तरफ खींच के पाँच सेकंड होल्ड करके रिलीज़ कर सकते हैं। ये प्रोसेस जो है आप ten to fifteen times repeat करिए। सेम वे ऐसी एक एक्सरसाइजेज है जहाँ पर आप किसी चीज़ का सपोर्ट ले लीजिए, जैसे आपने टेबल या चेयर का सपोर्ट ले लिया और एड़ियों को आप ज़मीन पे ऊंचा कर दीजिए। दैट इज़ जो आपके फिंगर टिप्स हैं वो ज़मीन पे रहेंगे और आपकी एड़ियाँ जो हैं वो ऊंची हो जाएंगी। ये रेपिटेशन भी आपने टेन टू फिफ्टीन टाइम्स करना है every time that you are getting up after a prolong sitting. इससे थोड़ा सा पेन कम रहेगा। कोशिश यही करिए कि पानी खूब पिए, प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग नहीं करें। दूसरा, अपने आप को गर्म रखें और कोशिश करिए कि अपने काफ पेन जब भी हो अपने आप से उसका ट्रीटमेंट ना करें, एक बार एक physiotherapist की सलाह ले लें। Now what is the treatment in physiotherapy? Commonly depend करता है कि ये काफ पेन क्यों आ रहा है। After an assessment I can only decide. And secondly, अगर एक जनरल मैं कहूँगी काफ पेन आता है, उसके लिए काफ़ी सारे ट्रीटमेंट्स हैं, जैसे कि अल्ट्रासोनिक एक physiotherapy ट्रीटमेंट है, दूसरा कपिंग है, ड्राई नीडलिंग है, कुछ बारी सिर्फ आप कोल्ड या हॉट से भी रिलीव हो जाता है, इंटायरली डिपेंडिंग ऑन कि आपका ये काफ पेन आ क्यों रहा है। Keep safe in winters, see on Healthyho.